Hello everyone, welcome back. Welcome back to the Indian Football Circus, IFC. कैसा है नाम? I think मैं टाइटल में भी यही डालूंगा। देखिए, डिस्कस हो चुका है, हम अफगानिस्तान के अगेंस्ट हारे, एशियन कप में हारे। अब मुझे बार बार मुझे वो बातें नहीं दोहरानी है, लेकिन क्यों क्यों नहीं दोहरानी बार बार वो बातें? Because guess what, Indian football में और हमारी फेडरेशन में, जैसे मैं अपने एक दोस्त के साथ अभी डिस्कस कर रहा था, जो, जो मुझे खबर मिली है which is that एक मीटिंग सेट की गई है या एक कमेटी सेट की गई है टू होल्ड अ मीटिंग, पांच लोगों की कमेटी, जहां पर के वो ईगोर स्टीमैच को डिस्कस करने वाले हैं। ईगोर स्टीमैच का क्या फ्यूचर है नेशनल टीम के साथ, क्या उन्हें रहना चाहिए नहीं रहना चाहिए, और उनके कुछ अपेरेंटली जो उन्होंने कुछ कमेंट्स किए हैं प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में वगैरह, जिसकी हमने ऑलरेडी, आपने अगर प्रीवियस वीडियो मेरी नहीं देखी आप प्लीज़ जाके देख लीजिए। अम, उसमें मैंने you know dissect किया है कि स्टीमैच ने क्या क्या गलतियां करी है, and you know we touched upon those things. So वो सारी कंट्रोवर्शियल चीज़ें जिसकी वजह से भाई ये मोर्चा लगा हुआ है ऑब्वियसली फैंस का, who want Stimac out, hashtag Stimac out, hashtag Stimac out, हर जगह पे यही है, बैनर्स हो, सोशल मीडिया हो, इंस्टाग्राम। तो भाई ए I F F की आंखें अभी खुली है, उनको लग रहा है कि अब इसके बारे में कुछ करना तो पड़ेगा या एटलीस्ट दिखाना तो पड़ेगा कि हम कुछ कर रहे हैं इसके बारे में। तो पांच लोगों की जो है कमेटी सेट कर दी गई है जो स्टीमैच का फ्यूचर अब डिस्कस करेंगे और स्टीमैच के साथ भी डिस्कशन करेंगे अपेरेंटली। और जैसे मैं कह रहा था, मेरे दोस्त के साथ मैं डिस्कस कर रहा था, मुझे वो यही कह रहा था कि A R A I F F में और Indian football में हर दिन कोई नया सर्कस शुरू हो जाता है, which is we are moving from pointless discussions to even more pointless discussions, and obviously that's not going to take us anywhere. मेरे को एक बात बताओ गाइज, आप, आप में से कई लोगों ने पिछली वीडियो में या पिछले मेरे दो तीन वीडियोस में कमेंट करके मुझे कहा है कि we want Stimac out. आप में से कुछ लोगों ने कहा है that you know coach change होके अभी फ़िलहाल क्या हो जाएगा, राइट। डिस्कशन इसके ऊपर काफ़ी सारा हो चुका है ऑलरेडी। मेरे को just, just cross your heart guys, even for those of you who said that we want Igor Stimac out, ठीक है, but just cross your heart and tell me that you think के स्टीमैच के जाने से Indian, forget about Indian football की प्रॉब्लम्स खत्म हो जाना, do you think that हम 3rd round के लिए भी क्वालिफाई कर जाएंगे?
With Stimac और विदाउट स्टीमैच? नहीं, राइट? आप ये गारंटी तो नहीं दे पाओगे कि जो भी नया कोच आएगा वो हमें थर्ड, because immediately जो हमारा इमीडिएट जो गोल है, जो काफ़ी टाइम से हमारा गोल रहा है, is to excuse me qualify for the third round of the World Cup qualifiers, because सिर्फ third round World Cup qualifiers ही नहीं, लेकिन उससे 2027 के एशियन कप के लिए भी हम ऑटोमेटिकली क्वालिफाई कर जाएंगे। अब 2019 में हमने एशियन कप के लिए क्वालिफाई किया, 2023 में किया जो हमने इस साल खेला, एंड अब 2027 के लिए भी। तो अब बेसिकली हमारी हिस्ट्री में हमने first time back to back Asian cups खेले हैं 2019 और 2023 में। तो अब अगर एशियन कप के लिए भी नहीं क्वालिफाई हुए ना, तो भाई साहब it's time to shut shop, ठीक है? Because then तो it's, it's a fact that Indian football is going nowhere, because अगर जब आप एक प्रेसिडेंट सेट कर चुके हो, अब आप उसके भी नीचे आ गए, because Asian Cup is our World Cup for now. World Cup के एस्पिरेशंस छोड़ो, हमारा एशियन कप में अच्छा करना पहले ज़रूरी है, ठीक है? तो एशियन कप के लिए क्वालिफाई करने के लिए थर्ड राउंड में क्वालिफाई करना वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के मुझे लगता है कि हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जो हमारे जून में दो मैचेस है against Kuwait and then against Qatar. Now the, the challenge that, um, is in front of us is much much greater, because Afghanistan के अगेंस्ट हम सिर्फ एक पॉइंट ले पाए छः में से। So we made it a lot more difficult for ourselves, लेकिन अभी भी टेक्निकली देखा जाए तो चांस है। लेकिन आप मेरे को एक बात बताओ कि स्टीमैच अगर let's just say that Stimac को अभी आज के आज अगर आपको इस वीडियो के बाद या इस वीडियो के पहले खबर आ गई कि स्टीमैच को सैक कर दिया गया, ऐसा कौन सा कोच आने वाला है यार जो गारंटी कर सकता है कि हम क्वालिफाई कर जाएंगे उस टाइम पे? कोई नहीं, राइट? और वही if Stimac stays also, even if he stays, क्या ये गारंटी है कि हम थर्ड राउंड के लिए क्वालिफाई करेंगे? क्या ये गारंटी है अफगानिस्तान के अगेंस्ट हमने जो देखा उसके बाद that we are going to hands down beat Kuwait and get a result against Qatar? Because beat, beating Qatar, you know, मैं, मैं बोल, मैं बोलना भी नहीं चाहता, right? Because it's specially after what we've seen in recent times from the national team, it's im-, almost impossible to beat Qatar. Kuwait के अगेंस्ट फिर भी शायद चांस है, लेकिन माई पॉइंट इज गाइस कि मैनेजर अभी इस टाइम पे चेंज होने ना होने से मुझे नहीं लगता कोई ज़्यादा फर्क पड़ने वाला है, ठीक है। If anything I think it can only be to our detriment, because कोई भी नया मैनेजर अगर आएगा, ऐसा तो नहीं है कि अब इमीडिएटली उसको टीम के साथ टाइम मिल जाएगा। अभी तो सीजन भी बचा है, आईएसएल का सीजन बचा है, आई लीग का सीजन भी चल रहा है, मतलब Indian football season, football season is still on, तो ज़रूरी तो नहीं कि उसको इमीडिएटली टाइम मिल जाएगा। हाँ, सीजन खत्म होने के बाद नए कोच को थोड़ा टाइम मिलेगा, but guys is a month और so enough to settle in? Of course not, as against a coach which has been around for 5 years. और ऐसा नहीं कि सारे मैचेस हारा हुआ है, राइट? वो रिसेंट टाइम्स में obviously he is kind of, uh, uh, on the wrath of the fans, लेकिन all said and done, he is a coach who has settled in. तो अभी मुझे लगता है जो भी करना चाहिए वो वो कुवैत और कतर के मैचेस के बाद ही होगा मोस्टली। और अगर नहीं भी हो रहा तो यार ये पांच लोगों की कमेटी बिठाने का इसके लिए क्या पॉइंट है इसका, मुझे तो नहीं, I I I don't see it. आप मुझे कमेंट करके बताइए आपको क्या लगता है कि इसके पीछे क्या थॉट प्रोसेस हो सकती है, या ये शायद एक सिर्फ प्रेस रिलीज के लिए दिया हुआ है कि भाई देखो हम इसके बारे में सोच रहे हैं, that we care, तो इसीलिए दिखाने के लिए ये चीज़ है, वरना तो मुझे इसका कोई पॉइंट दिख नहीं रहा फिलहाल तो at least. Which brings me to guys, Igor Stimac ने जो बोला है दैट हम मैं 3rd round के लिए अगर क्वालिफाई नहीं किया, मैंने अगर इंडिया को क्वालिफाई नहीं कराया WORLD CUP QUALIFIERS के, तो मैं खुद ही रिज़ाइन कर दूंगा। कभी-कभी मुझे लग रहा है कि आजकल स्पेशली मुझे ऐसा लग रहा है कि जो मैं ये सर्कस देख रहा हूँ ना, और जो आप भी देख रहे हो, मुझे ऐसा लगता है कि शायद 3rd round के लिए क्वालिफाई करना is it really a blessing और is it a curse for us? Because कहने के लिए तो ये प्रोग्रेस होगी, because हमने कभी, it will be historic for us, है ना, WORLD CUP के 3rd round के लिए आज तक कभी क्वालिफाई किया ही नहीं इंडिया ने, आज तक कभी नहीं क्वालिफाई किया। तो in that context it is progress and you might view it that way and you wouldn't be wrong to view it that way, but is it a fall false sense of lull that we might fall into? Because 3rd round के लिए क्वालिफाई करने की value actually apart from okay the we make it to the Asian Cup 2027 with like we immediately qualify for it, apart from that WORLD CUP जो हमें खेलना है या जो हमें हमारे जो बड़े अरमान हैं उसके कॉन्टेक्स्ट में it means nothing, right? आप WORLD CUP qualify, आप सातवीं माले से कूद के मरो या आप तीसवें माले से कूद के मरो, रिजल्ट तो वही है। आप WORLD CUP QUALIFIERS के सेकेंड राउंड में बाहर हो जाओ, 3rd round में बाहर हो जाओ या लास्ट राउंड में बाहर हो जाओ, fact is that you are not going to be at the WORLD CUP, no. तो 3rd round में बाहर होने का कोई, मुझे ऐसा नहीं लग रहा कि it's go, it's, it's something that's like going to be game changing for us कि अगर इस बार ही हमने 3rd round के लिए क्वालिफाई कर दिया तो पता नहीं शायद अगली बारी फो-, फोर्थ राउंड के लिए भी हम, अ, क्वालिफाई कर जाए। ऐसा तो है नहीं, because 3rd round में आपको पता है the kind of competition that we might face, you know, we might face the likes of, uh, Japan and Iran and who knows, who, who knows which teams. तो अभी फिलहाल उसके बियॉन्ड देखना तो वैसे भी मुश्किल है, लेकिन I just feel like लोगों में ये, काफ़ी सारे लोगों में ये सेंस आ जाएगा दैट, अ, या एक फीलिंग आ जाएगी दैट चलो हाँ 3rd round के लिए तो क्वालिफाई कर गए, बहुत बड़ी बात हो गई। यार वो कोई मुझे लगता नहीं है। एंड ठीक है, जैसे मैंने कहा कि it might be historic, लेकिन उसकी वैल्यू कितनी है ना ये पता होना बहुत ज़रूरी है। जैसे एक और आपको एग्जाम्पल देके मैं बताता हूँ कि जब 2023 में हम बहुत सारे इंटरकॉन्टिनेंटल कप जीते, फिर सैफ कप जीते, ट्राई नेशन टूर्नामेंट 8 वो भी हम जीते, उससे एक माहौल बन गया था Indian football में पॉजिटिविटी का, जो कि and I know it feels like a long time ago now, right, because उस टाइम पे everybody was supporting Stimac, they were in, everyone was love with the players, with the way we were playing. लेकिन कहीं ना कहीं उस positivity, while while it was a good thing, I also felt like, and Stimac ने actually to give credit where it's due, उन्होंने कहा भी कि अल्टीमेटली ये हमारा रियल टेस्ट नहीं है, because you know, okay fine, you can only beat the teams that are that that you are up against, so beating Jordan and the likes of those teams, आप it's a good thing, but don't let that fool you, don't let that fool you into believing that India has progressed a great deal, because मैंने पिछली वीडियोस में भी कहा है, it was only a warm up for the real thing. वो ट्रेलर था भाई, मूवी थी एशियन कप, मूवी थी WORLD CUP QUALIFIERS, and Asian Cup का तो पता ही है हमें क्या हुआ। अब WORLD CUP QUALIFIERS में भी we are not in the, the, the best possible space that we could have been in and we should have been in. तो क्या फ़ायदा वो टूर्नामेंट जीतने का, because आप माइक्रो तो आप जीत रहे हो, लेकिन मैक्रो इट्स बेसिकली कि आप उसी एक पूल में, पूल के प्लेयर्स के साथ, पूल के टीम्स के साथ अगर आप खेलोगे तो आप जीत रहे हो, लेकिन ज़रा सा अगर कंपटीशन ऊपर गया, और अफगानिस्तान के खिलाफ तो it's proof कि कंपटीशन को ऊपर जाना भी नहीं पड़ा फॉर अस टू लूज, ज़रा सा कंपटीशन ऊपर गया कि हम फिर उसी लेवल पे आ जाते हैं। तो 3rd round qualification के लिए भी मुझे कहीं ना कहीं यही लगता है that it's like कि अगर हम क्वालिफाई कर भी गए तो क्या यार, तो क्या ऐसी, ऐसा कौन सा भाई हम झंडा गाड़ देंगे कहीं पे 3rd round के लिए, भैया INDIA WORLD CUP QUALIFIERS में, अ, क्वालिफाई कर गई। So I just feel sometimes that as Indian football fans ना, it's important to be positive, लेकिन उसके साथ एक मिक्स होना ऑफ बीइंग रियलिस्टिक, ये भी उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है। सो, मैं यही डिस्कस करना चाहता था आप लोगों से, आपके थॉट्स प्लीज़ आप मुझे बताइए कमेंट करके कि आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, because खास करके ऐसी न्यूज़ जब मैं पढ़ता हूँ ना कि 5 लोगों की मीटिंग बिठा दी या कमेटी बिठा दी ये डिस्कस करने के लिए, फलाना डिस्कस है, धमकाना डिस्कस करने, यार रिजल्ट्स लाओ यार, रिजल्ट्स लाओ, टॉप लेवल पे रिजल्ट्स देखने हैं। कितना टाइम और Indian football fans को वेट करना पड़ेगा to see some real results, to see some real progress. ISL के भी 10 साल हो चुके हैं, which reminds me that ISL के ऊपर भी I'm gonna make a detailed video about my thoughts and क्या ISL से Indian football actually progress हुआ है या long term हम actually regress हुए हैं because of the ISL. Let me know in the comments guys if you'd like to see that video, and I'm definitely going to make it because मेरे कुछ strong opinions है उसके ऊपर and I'd love to know your thoughts as well. Uh, so let me know, uh, if I should drop that video. And in the meantime आप मुझे कमेंट करके बताइए आपका इस वीडियो के ऊपर जो, जो भी मैंने चर्चा की आपके क्या थॉट्स है, and I will see you in my next video.